उदर उत्तरप्रदेश के हर्दोई से भी दिली की कंजावला जैसा मामला सामने आया भाँ कार में बैठे कुछ लोगों ने एक छात्र को कई मीटर दूर तक घसीर दिया यहादसा उस वक्त हुआ जब वो कोचिंग सेंटर से लोट रहा था तबी वो उस कार की चपेट में आ गया इस घटना का जो वीजियो सामने आया उसमें सडक से कई मोटर साइक ले गुजरती दिखाई थी इसी बीच एक तेज रफतार कार एक लड़के को घसीरती हुई जाती नजर आई जिससे बचाने के लिए कुछ लोग उस कार की पीछे भागने लगी लेकिन ड्राइवर कार रोकने के बजाए और तेजी से भगाने लगा जिसकी वज़ह से वो लड़का काफी दूर तक घसीरता चला गया इस घटना की बात वहां हड़कंप मच गया और लोग उस लड़के की जान बचाने के लिए अपने घरों से बाहर निकल कर जोर-जोर से चिलाने लगे जिससे वहां लोगों की भीड़ी खटा हो गई गुसाई लोगों ने उस कार को खेर लिया और उसे सड़क के बीचो बीच पलट दिया जिससे वहां लंबा जैम लग गया गुसाई लोगों ने कार में तोड़ फोड की जबकि उस ड्राइवर की बेरहमी से पिटाई भी की घटना की जानकारी मिलने के तुरंट बाद पुलिस के कई जवान पहुँच गए जिन्होंने मामला शांत करवाने की कोशिश की लेकिन गुसाई भीर ने जम कर हंगामा किया हाला कि किसी तरह पुलिस के जवानों ने लोगों को समझा कर मामले को शांत करवाया और उस ड्राइवर को बचा कर मोटर साइकील पर बठा कर ले गए जबकी वहां कुछ पुलिस कर्मियों ने जड़क के बीचो बीच पलती कार को लोगों की मदद से सीधा कर रास्ते को खाली करवाया पुलिस ने आरोपी के खिलाब केस दर्शकर उसे हिरासत में ले लिया और मामले की जांच में जुड़ गई इस आस्ते में वो लड़का बुरी तरीके से घायल हो गया जोसे अस्पताल में भरती करवाए गया जहां उसका इलाज चल रहा है पेर मेरा फ़स गया वो खेजते खेजते ले आया वही पुलिस के आला दिकारी अस्पताल पहुच गए जहूं नों ने इस खटना पर उस लड़के से भी पूश्टाच की इस वीज मेकसिको में दुनिया के सबसे बड़े ड्रग्स तसकर माने जाने वाले ऐल चापो के बेटे की गिरफतारी के बाद बवाल मच गया मेकसिको के कुलियाकरन में इसके गिरोग के लोगों ने आतंक फैलाने के इरादे से बंदू के थाम ली जिसके बाद मेक्सिको की सडकों पर माफिया राज दिखाई दिया वहां से आए एक वीडियो में तो एक बदमाश हवा में उड़ते एक प्लेन पर गोलियां बरसाता नजर आया वहीं कुलियागन एरपोर्ट पर एल चापो के ग्यांग के बदमाशों ने खुले आम फारिंग कर दी दावा किया गया कि उनमें कुछने रनवे पर खड़े एक प्लेन पर अंदा दुन गोलियां बरसाई जिससे उसमें मौझूद यात्री अपनी जान बचाने के लिए प्लेन की सीट छोड़ कर जमीन पर बैट गए बताया गया कि एरपोर्ट पर मौझूद बदमाश काफी देर तक हाथों में एके 47 लेकर लोगों को धमकाते रहे जिने पकड़ने में पुलिस भी नाकाम दिखी और यह सब हुआ ड्रग तसकर ओविदियो की गिरफतारी के बाद आरोप है कि ओविदियो ड्रग्स की तसकरी के साथ ही मेक्सिकों में अपराधियों का एक बहुत बड़ा गिरो भी चलाता था और यही वज़े थी कि अपने मुख्या के गिरफतार होते ही उसके संगठन से जोड़े बदमाश सड़कों पर उतरा है यहां तक की छोड़े छोड़े बच्चों को भी एके 47 से लैस कर दिया गया जिसके बाद मैक्सिको की कुलियाकन शेहर में इतना तनाव बढ़ गया कि सेना को मोच्चा समालना पड़ गया और सेना के जवानों के सामने ही विद्रोहियों ने कई गाडियों को आग के हवाले कर दिया वही एरपोर्ट पर तो यह बवाल कई घंटों तक नहीं थमा रनवे के आसपास मौजूद लोगों ने वहां आने वाली हर फ्लाइट पर गो से गिरा दिया गया